नमस्कार, आप देख रहे हैं next9sports और मैं हूं लव कुमार। हमारे खास प्रोग्राम में आपका स्वागत है। भारत और ऑस्ट्रेलिया का तीसरा वनडे मुकाबला रांची में खेला गया और भारतीय टीम को यहाँ पे हार का सामना करना पड़ा और इसी से यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया ने यहाँ पे सीरीज में शानदार तरीके से वापसी की है। अब ये सीरीज दो एक की यहाँ पे आ गया है और अब ऑस्ट्रेलिया अपना अगला मैच दस तारीख को मोहाली में खेलेगी। वहाँ पे देखना होगा कि क्या ऑस्ट्रेलिया इसी तरीके की शानदार बल्लेबाजी करती है और गेंदबाजी करती है कि नहीं। तो चलिए अब शुरुआत करते बताते हैं किस तरीके से यहाँ पे भारतीय टीम ने बल्लेबाजी की, ऑस्ट्रेलिया टीम ने बल्लेबाजी की। भारतीय टीम ने यहाँ पे पहले टॉस जीता और इस सीरीज के दौरान पहली बार हुआ है जब विराट कोहली ने टॉस जीता हो और टॉस जीतने के बाद विराट कोहली ने पहले गेंदबाजी करने का फैसला किया और आमतौर पे ये फैसला हमेशा सही साबित होता है, लेकिन आज परिस्थितियाँ ऑस्ट्रेलिया के हक में रहीं। ऑस्ट्रेलिया ने यहाँ पे शानदार तरीके से बल्लेबाजी की, जो उनकी ओपनिंग पार्टनरशिप रही वो सबसे शानदार रही। यहाँ पे एरॉन फिंच जो काफ़ी लंबे समय से फॉर्म में नहीं चल रहे थे, टी ट्वेंटी में भी उनका खास प्रदर्शन नहीं रहा था, लेकिन यहाँ पे उन्होंने अपना बेहतरीन प्रदर्शन किया और तिरानवे रन बनाए और बेहतरीन तरीके से एक स्टार्ट दिया। वहीं उस्मान ख्वाजा जो दूसरे ओपनर थे उन्होंने शानदार तरीके से अपना शतक भी पूरा किया और ऑस्ट्रेलिया को जो पहला झटका लगा वो इकतीसवें ओवर की पांचवी गेंद पर लगा। कुलदीप यादव ने विकेट दिलाई और यहाँ पे एल बी डब्ल्यू आउट किया था एरॉन फिंच को। तो इकतीसवीं ओवर में ऑस्ट्रेलिया को पहला झटका लगा, एक सौ तिरानवे रन स्कोर था उस समय ऑस्ट्रेलिया का। तो जाहिर सी बात है, आप इस बात से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि किस तरीके से भारतीय टीम की गेंदबाजी हुई थी आज के मैच में। और उसके बाद ग्लेन मैक्सवेल भी शानदार लय में नजर आए, शानदार तरीके से सैंतालीस रन बनाए और ऑस्ट्रेलिया ने पहले बल्लेबाजी करते हुए तीन सौ तेरह रन बनाए, अपने पाँच विकेट भी गंवाए। पचास ओवर में तीन सौ तेरह रन बनाए। भारतीय टीम को जीत के लिए तीन सौ चौदह रनों की जरूरत थी। आमतौर पे ये बैटिंग पिच है रांची का, हमने पहले भी बात किया था कि यहाँ पे कम से कम दो सौ अस्सी, दो सौ पचासी लग सकते थे, लेकिन ऑस्ट्रेलिया ने उससे भी ज़्यादा बनाए। तो हमें उम्मीद थी कि भारतीय टीम भी यहाँ पे शानदार तरीके से बल्लेबाजी करेगी और ये मैच में वापसी करेंगे, लेकिन यहाँ पे ऐसा दिखे नहीं। भारतीय टीम की जो बल्लेबाजी रही आज उसने बहुत ज़्यादा निराश किया है। जो अगर विराट कोहली को यहाँ पे छोड़ दे तो बाकी कोई भी बल्लेबाज नहीं रहा जो यहाँ पे बेहतरीन प्रदर्शन किया हो। विराट कोहली ने आज अपना इकतालीसवां वनडे शतक जरूर जड़ा, एक सौ सोलह रन बनाया विराट कोहली ने, एक सौ तेईस रन बनाया माफ करें विराट कोहली ने, लेकिन इसके बावजूद भी वो team india को मैच नहीं जीता पाए। पहला झटका लगा शिखर धवन के रूप में। शिखर धवन आज फिर से फ्लॉप रहे, सिर्फ एक रन बनाकर आउट हो गए धवन। दस गेंदों का सामना किया धवन ने। रोहित शर्मा जिनसे बहुत ज़्यादा उम्मीदें थीं, सिर्फ चौदह रन इनके बल्ले से निकले। अंबाती रायडू ये बल्लेबाज वर्ल्ड कप के हिसाब से देखा जा रहा है, हम इस पे ज़रूर चर्चा करेंगे कल आपके साथ कि क्या इसको अगले प्लेइंग इलेवन में जगह मिलना चाहिए या नहीं मिलना चाहिए।
आज इस खिलाड़ी ने बहुत ज़्यादा निराश किया है। सिर्फ दो रन इनके बल्ले से निकले, आठ गेंदों का ही सामना किया रायडू ने। महेंद्र सिंह धोनी का भी बल्ला आज कुछ खास नहीं कर पाया, बयालीस गेंदों का सामना किया धोनी ने, छब्बीस रन निकले, दो चौके जड़े इस बीच और एक छक्का भी लगाया। वहीं केदार जाधव जो पहले वनडे मैच में तो बेहतरीन परफॉर्मेंस दिया था, लेकिन उसके बाद इनका भी कुछ खास परफॉर्मेंस यहाँ पे निकल कर नहीं आया है। यहाँ पे 26 रन बनाकर केदार जाधव भी आउट हो गए, उनतालीस से गेंदों में 26 रन बनाए, तीन चौका इनके भी बल्ले से निकला। विजय शंकर एक बार फिर से लय में नजर आ रहे थे, लेकिन 32 रन बनाकर आउट हो गए, 30 गेंदों में 32 रन बनाया, चार चौके जड़े। रविंद्र जडेजा 24 रन बनाकर आउट हुए, कुलदीप यादव 10 रन बनाकर आउट हुए, मोहम्मद शमी 8 रन बनाकर आउट हुए। और मोहम्मद शमी की जो खास बात ये रही कि सिर्फ चार गेंदों में आठ रन बनाए और दो चौके जड़ के। तो team india यहाँ पे ये मैच नहीं बचा पाई और ऑस्ट्रेलिया ने 32 रनों से ये मैच जीत लिया। और जो सबसे सोचने वाली बात है ये कि भारत का जो टॉप ऑर्डर कोलैप्स होता है तो मिडिल ऑर्डर भी कोलैप्स हो जाता है। ऐसा हम पिछले 16-17 महीने से भी ज़्यादा हो गए ऐसा कहते कहते कि भारतीय टीम में ऐसा कब सुधार करेगी, ये वर्ल्ड कप का साल है और ये, जो मैच खेलने हैं भारत को, अब यहाँ से सिर्फ दो मुकाबले बचे हैं, लेकिन आपकी जो प्लेइंग इलेवन है ख़ास तौर पे बल्लेबाजी, वो भारत की बहुत लचर रही है अभी तक। अगर इसी प्लेइंग इलेवन, इसी टीम के साथ भारत वर्ल्ड कप में जाती है तो 100% यहाँ पे भारतीय टीम को हार का सामना करना पड़ेगा, क्योंकि इस बल्लेबाजी से तो हम उम्मीद नहीं कर सकते हैं कि अगर किसी मैच में 300 से ऊपर का स्कोर किसी टीम ने लगाया तो भारतीय टीम चेस कर पाएगी। और ऐसा साफ तौर पे दिख रहा है, जैसा कि हमने पिछले कई मुकाबले देखे हैं, भारतीय टीम की जो बल्लेबाजी है वो बहुत ज़्यादा कमज़ोर रही है। वहीं अगर ऑस्ट्रेलिया की गेंदबाजी की बात करें तो जिस तरीके से ऑस्ट्रेलिया की बल्लेबाजी हमने देखी, उससे भी शानदार यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया की गेंदबाजी रही। पैट कमिंस ने आठ ओवर की गेंदबाजी की, यहाँ पे सिर्फ सैंतीस रन दिए, तीन विकेट निकाले। जाई रिचर्डसन ने नौ ओवर की गेंदबाजी की, सैंतीस रन दिए, तीन विकेट निकाला। मार्कस स्टोनिस ने छः ओवर की गेंदबाजी की, उनतालीस रन दिए, इनके हाथ कोई सफलता नहीं लगी। नाथन लायन ने दस ओवर की गेंदबाजी की, संतावन रन दिए, एक सफलता नाथन लायन के हाथ लगी। वहीं एडम जाम्पा ने दस ओवर की गेंदबाजी की, सत्तर रन दिए, भले ही सत्तर रन दिए लेकिन तीन सफलता इनके भी हाथ लगी। मैक्सवेल ने पाँच ओवर की गेंदबाजी की, तीस रन दिए, इनके हाथ कोई सफलता नहीं लगी। तो ऑस्ट्रेलियाई टीम जहां बल्लेबाजी में मजबूत होती जा रही है, वहीं गेंदबाजी भी ऑस्ट्रेलियाई टीम की लगातार मजबूत होती जा रही है। भले ही विराट कोहली ने आज अपना इकतालीसवां वनडे शतक जड़ दिया हो, कई रिकॉर्ड्स बना दिए, ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ ये इनका आठवां शतक है। वहीं भारत में ये उन इनका उन्नीसवां शतक है और लक्ष्य का पीछा करते हुए अब तक 25 शतक जड़ चुके हैं। और 300 से ऊपर की अगर लक्ष्य का बात करें तो यहाँ पे आठ या नौ शतक हो चुके हैं विराट कोहली के नाम। तो भले ही विराट कोहली लगातार रिकॉर्ड्स बनाते जा रहे हैं, team india को मजबूती प्रदान करते हैं। दूसरे वनडे मुकाबले में भी देखा हमने किस तरीके से विराट कोहली ने बल्लेबाजी की, वहाँ भी शतक जड़ा, 116 रन बनाए थे, आज 123 रन बनाए। इसके बावजूद भी भारतीय टीम को हार का सामना करना पड़ा और इसके पीछे सिर्फ एक ही वजह है कि आपको एक बल्लेबाज मैच जिता के नहीं दे सकता। अगर यहाँ पे कोई भी बल्लेबाज पचास रनों से ऊपर का पार्टनरशिप अगर विराट कोहली के साथ पचास रनों से ऊपर बनाता, विराट कोहली के साथ मजबूत पार्टनरशिप करता। केदार जाधव के साथ ज़रूर हमें पार्टनरशिप देखने को मिली थी, लेकिन केदार जाधव उतनी अच्छे से बल्लेबाजी नहीं कर सके और शॉट मारने के चक्कर में एलबीडब्ल्यू आउट हो गए थे। तो यहाँ पे आपको सोचना पड़ेगा, खास तौर पे जो हम लगातार बात करते आ रहे हैं चौथे नंबर की। चौथा नंबर बहुत ज़्यादा क्रूशियल होता है। पहले शिखर धवन आउट हुए, शिखर धवन एक रन बनाकर आउट हो गए, लगातार फ्लॉप होते आ रहे हैं। उसके बाद जब रोहित शर्मा आउट हुए तो अंबाती रायडू बल्लेबाजी करने आए, लेकिन इस बल्लेबाज ने एक बार फिर से सबको निराश किया है। पहले मैच में तेरह रन, दूसरे मैच में अठारह रन और फिर तीसरे मैच में सिर्फ दो रन इनके बल्ले से निकला, वो भी आठ गेंदों में दो रन। तो ये सोचने वाली बात है कि अगर अंबाती रायडू इसी तरीके से बल्लेबाजी कर रहे हैं तो किसी और बल्लेबाज को यहाँ पे मौका क्यों नहीं दिया जा रहा है। लगातार हम इस पे सवाल उठाते रहे कि अंबाती रायडू अब इस टीम के काबिल नहीं है कि इनको मौके दिए जा रहे हैं। जब से युवराज सिंह टीम से बाहर हुए हैं तब से चौथा नंबर का जो यहाँ पे पॉइंट है, कई खिलाड़ियों को यहाँ पे मौके दे दिए गए हैं, लेकिन अभी तक चौथा नंबर फाइनल नहीं हुआ कि यहाँ पे कौन सा खिलाड़ी खेलेगा। हमने कल के प्लेइंग इलेवन प्रोग्राम में आपको बताया था कि यहाँ पे विजय शंकर को मौका दिया जा सकता था या फिर प्लेइंग इलेवन में बदलाव होती है तो ऋषभ पंत यहाँ पे खेल सकते थे, लेकिन सेम प्लेइंग इलेवन के साथ team india रांची के मैदान में उतरी थी। जो प्लेइंग इलेवन पहले मैच में था वही प्लेइंग इलेवन दूसरे मैच में भी और सेम प्लेइंग इलेवन तीसरे मैच में। तो प्लेइंग इलेवन में विराट कोहली ने कोई बदलाव नहीं किए। तो बदलाव ये क्यों नहीं किए? क्योंकि वर्ल्ड कप से पहले आपके पास सिर्फ पाँच ही मौके थे और तीन मौके आपने गंवा दिए। यहाँ पे जो बल्लेबाजी हमने देखी है वो निराशाजनक रही है तीनों ही मैचों में। तो यहाँ पे अब आपको सोचने की ज़रूरत है कि आप अगले जो दो मैच है यहाँ पे कितने टेस्ट कर लेंगे जो बल्लेबाज है, क्योंकि आपका चौथा नंबर अभी तक फाइनल नहीं है और छठा नंबर पे भी केदार जाधव एक मैच में बेहतरीन परफॉर्मेंस दिए, लेकिन जो दो मैच हुए उन उन्हें बेहतरीन तरीके से नहीं किया। वहीं गेंदबाजी की बात करें केदार जाधव की, तो इन्होंने दूसरे वनडे में तो ज़रूर बेहतरीन गेंदबाजी की थी, लेकिन आज वो गेंदबाजी नहीं दिखा केदार जाधव का। दो ओवर की गेंदबाजी किए थे और वहाँ पे बत्तीस रन दे दिए थे। उसके बाद विराट कोहली ने उन्हें गेंदबाजी करने का भी मौका नहीं दिया। तो team india को सोचना पड़ेगा कि आप कहाँ पे सस्टेन कर रहे हो। अब आपके पास सिर्फ दो मौके हैं। हम उम्मीद कर रहे थे कि भारत जीत के साथ लगातार आगे बढ़ेगा और ये सीरीज़ जो है आज तीन शून्य से अविजय बढ़त बना लेगा, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। अब ऑस्ट्रेलिया इस सीरीज़ में वापसी कर चुका है और ऑस्ट्रेलिया ने जिस तरीके से आज बल्लेबाजी की और उससे भी बेहतरीन तरीके से जो गेंदबाजी हमें देखने को मिली, शुरुआत से ही दबाव बनाए रखा। एक बार भी ऐसा नहीं हुआ कि जब ऑस्ट्रेलियाई टीम ने यहाँ पे दबाव कम किया हो भारतीय टीम से, लगातार विकेट्स गिरते रहे। भले ही विराट कोहली का शतक लगा हो, लेकिन इससे ऑस्ट्रेलिया के गेंदबाजों पे कोई फ़र्क नहीं पड़ा और ऑस्ट्रेलिया के गेंदबाज उसी तरीके से गेंदबाजी करते रहे और लगातार दूसरी छोर से विकेट गिरते रहे। तो team india को अब सोचना पड़ेगा और सोचने के लिए आपके पास मौके भी नहीं हैं। ये सबसे बड़ी बात है कि आप जो मौके थे वो आपने गंवा दिए हैं। वर्ल्ड कप की तैयारियां जैसे ही वर्ल्ड कप ख़त्म होता है उसके बाद शुरू हो जाता है, ऐसा महेंद्र सिंह धोनी का मानना था। लेकिन team india ने सबक नहीं सीखा, अपने दिग्गज कप्तान से भी कुछ नहीं सीखा कि तैयारी हम किस तरीके से कर रहे हैं।
लगातार टीम में बदलाव होते रहे और जो खिलाड़ी आए उन्होंने उतनी बेहतर प्रदर्शन नहीं किया जितने की हमें उम्मीद थी। और इस तरीके से अगर team india बल्लेबाजी करती रही तो ना सिर्फ ये सीरीज भी गंवा सकती है बल्कि वर्ल्ड कप भी गंवा सकती है। तो यहाँ पे team india में बहुत बड़े बदलाव की ज़रूरत है। अब देखना होगा कि team india जो अगला मुकाबला, जो चौथा वनडे मुकाबला इस सीरीज़ का खेला जाएगा मोहाली में 10 मार्च को, वहाँ पे किस तरीके से team india बल्लेबाजी करती है। team india के पास प्रैक्टिस के भी मौके अब कम बचे, बस सिर्फ कल का दिन बचा है। अब यहाँ से रांची से team india मोहाली जाएगी, वहाँ पे प्रैक्टिस करेगी और फिर अगले दिन मैच खेलने उतर जाएगी। तो ये सबसे महत्वपूर्ण अब मुकाबला हो जाता है मोहाली का। ऑस्ट्रेलियाई टीम के लिए वो कोशिश करेगी कि अब वो एक मैच जीत चुकी है तो वो दूसरा मैच भी जीते और दो दो से बराबरी पर आ जाए। वहीं भारतीय टीम पे ये दबाव होगा कि वो तीसरा मैच तो ज़रूर गंवाती है, लेकिन चौथा मैच ना गंवाए, क्योंकि चौथा मैच गंवाएंगे तो दबाव इंडिया पे बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा। team india पे ये दबाव बढ़ेगा तो भारतीय टीम मुश्किल में ज़रूर फंस जाएगी और सीरीज़ गंवाना नहीं चाहेगी, क्योंकि आप टी ट्वेंटी सीरीज़ दो शून्य से गंवा चुके हो। तो यहाँ पे देखना होगा कि भारतीय टीम किस तरीके से चौथे वनडे मुकाबले में परफॉर्मेंस देती है और टीम में बदलाव होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है चौथे वनडे मुकाबले में। अगर इस प्लेइंग इलेवन के साथ, खासतौर पे इस इन बल्लेबाजों के साथ भारतीय टीम उतरती है तो बहुत बड़ा नुकसान उठाना पड़ सकता है आपको चौथे वनडे मुकाबले में। तो यहाँ पे बदलाव की गुंजाइश भी है और आप बदलाव कर सकते हैं। के एल राहुल को आप क्यों नहीं यहाँ पे मौके दे रहे हैं, ऋषभ पंत को मौके दीजिए, विजय शंकर को आप ऊपर बल्लेबाजी करने के लिए ला सकते हैं। तो देखना होगा कि चौथे वनडे मुकाबले में team india में क्या बदलाव होते हैं। और आज जो बत्तीस रनों से हार का सामना कर पड़ा team india को, यहाँ पे बहुत कुछ सीखने को मिला होगा विराट कोहली को कि आगे किस तरीके की रणनीति अपने किस तरीके तैयारी करे। तो जो भी इंडिया ऑस्ट्रेलिया से रिलेटेड अपडेट्स होंगे उसके साथ हम बने रहेंगे। फिलहाल इस प्रोग्राम में इतना ही। आप हमारे next9sports को सब्सक्राइब कर ले, साथ में बेल आइकन को दबाना ना भूलें। नमस्कार।